बात करेंगे चतिसगर की जहां कोरोना के मरीजों के संख्या लगतार बढ़ती भी जा रही है राजवानी राइपुर के BS UP कॉलोनी में कोरोना पॉसितिव मरीज मिलने के बाद जिला प्रिशासन अलेट हो गया है कलेक्टर ने आदेश जादी करते हुए आजपास के इलाकों को कंटीन्मिन जोन खोशिट कर दिया है कंटीन्मिन जोन में सभी दुकाने ऑफिस और दूसरे पतिस्ठारों को अगले आदेश तक बन रखने के लिए कहा गया है वही स्वास विभाग की और से सभी छेत्रों में निग्राणी रखते हुए सैंपल की ज्वास भी की जा रही है 36 गर में लगातार कोरोना संग्रमी तो मामला लगातार बढ़ता ही जा रहा है हर दिन एक नए चौकाने वाले आकड़े निकल कर सामने आ रहा है राज़धानी के सभी छेत्र के BSUP कालोनी में भी एक कोरोना पॉजिटिव मरेश पाए जाने के बाद जिलब प्रसाशन लगातार एक्टिव मोड पर नजार आ रहा है रायपूर कलेक्टर भारती दासन, एज भारती दासन के निरदेश पर आदेश जारी करते हुए आज़ पास के एरिया को कंटेंटमेंट जोन घोशित कर दिया गया है इसके साथ ही मैं बताना चाहूँगा कि BSUP कालोनी से लेकर के विंदावन एरिया एक पकी के साथ के साथ ही रजवाराश इसे सारी एयरे यहाँ लगाता है गोशित कर दिया है उन अधिया जोन पर सैनीटाइजर का च्छिडाओ किया जा रहा है इसके साथ ही जितने contentment zone को घुशित किया गया है वहाँ पर अती आवशक सेवाओं के साथ ही कोई भी दुकाने खोलने के अनुमती नहीं मिल रही है अती आवशक सेवाओं में जैसे की medical store या फिर hospital के लावा बाकि सब सारी दुकानों को बंद कर दिये गए है नाके बंदी कर दी गई है आपको में दिखाना चाहूँगा किस तरीके से barricades लगा करके यहां पर पूलिस प्रसाशन लगातार यहां पर अपने तैनाती में खड़ सब के विखरों पर किया जा रहा है उसे आसपास के area में किया जा रहा है इसके साथ ही जो संक्रमीत मरीज है उनके identified कि संक्रमीत मरीजों के जान पैचान पर कौन उसके साथ रहा है संक्रमीत मरीज कहां कहां गया है संक्रमीत मरीज का रोजाना कहां आना जाना रहा था इसके तरीके से अब कोरोना संक्रमर से बचाओ पाये जा सकता है कैमरमें श्याम पटेल के साथ शीवा मिश्रा स्वराज एक्सवेस राइपूर